लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें झाली को सब्सक्राइब करें युल करें ल collaborate शुल कम लेंगी कि list अर आइट उपड़ Cross क्ना झाली कि क्या है इ मत अदो तूच दाता, तूविधाता, तूच आशा गनेशा, क्रुपा सिंधू, देन बंधू, गुडा धेशा गनेशा, तूच आचर्णासी एता, तूच दाता, तूच आशा गनेशा, क्रुपा सिंधू, देन बंधू, गुणा धेशा गनेशा, भवसा गरहाने तरुने, तूच गिरिजा तलया, तूझा प्रुपेने विश्वेचाले, नेदू खाला मिलया, शर्ण तुलामी, थेगजवदना, देवातू सर्वेशा, क्रुपा सिंधू, देन बंधू, गुणा धेशा गनेशा, पुझी आचर नासी एता, ए दुख मिनाशे अनंता, तूच आथाई मनहरा हो, इच आता मनेशा, तूच अधाया, तूविदाका, तूच आशा गनेशा, तूपा सिंधा, इन्यवन्तू, दुनाधी शा गनेशा, सुझी अगर ये कल की मिटिंग सक्सेस्फुल होगी तो शायद हमें अगले वीक जल्वनी जाना पड़ेगा, सर, सिद्धा, आम बिजी, सुझी आँ वो तियागी साब को ज़रू फों कर ले ना, और जिती पॉलिटिकल पार्टिस है, उसके पॉलिशन को डिवेट के लिए बुला ले ले लेना, को कि सर, सिद्धु गें यह तक सर आज घर जड़ी जाने, मेरी बिलिडिंग में गनपती बैट रहें, उनकी पूझा है, तो ठीक है, आकाश की स्टोरी कंप्लीट कर दो, उसके बाद चले जो भाई, आकाश, आकाश, जी डाड, क्या है यह, है, क्या है अब घंटू चन, मैं दिन रहा देख कर रहा हूं तेरे वास्ते, पैसा कमार हो तेरे वास्ते, और तु शाम को साथ बज़े जो टके की लॉडिया के साथ भागरें कप्ला निकर रहे, डाड मैं पूझो से प्यार करता हूं डाड, अब मैं प्यार क्या तेले ने, बेटा देख, इधरा, प्यार व्यार कुछ नहीं होता, यह लड़किया ना बेफ़कूफ बनाती है, चल, मैं तुझे दिखाता हूं तेरे वास्ते क्या-क्या रखा है हमने, चल-चल-चल, चल-चल-चल, आज़-आज़-आज़-आज़-आज़-आज़-आज़-आज़-आज़-इदेख, पूरे एक करोड, एक करोड रुपए रखे हैं तेरे वास्ते, सोचा था कि विरादरी के एक लड़की के साथ तेरी शादी होगी, तो यह सब तुझे देदूंगा, लेकिन एक बात याद रख, अगर तुने पूज़ा से शादी की, तो यह पैसे, यह घर, गाड़ी, सब भूल जाना, अब पता, तुझे पूज़ा चाहिए या पैसा, डाट प्राक्टिकली देखे तो पैसा जादा अच्छा है, तो मुझे पूज़ा नहीं, पैसा मंजूर है, शावाज बेटा, शावाज, आज तुने सावित कर दिया, तु मेरा ही बेटा है, आजा, गरे लग जा मेरा बच्चा, देखा तेरा जलवा, देखा तेरा प्यार, तेरा इमोशनल अत्याचार, प्यार की कस्मे खाने वाले प्रेमी जोडे, किस अरा से अपने रंग बदलते हैं, कभी तो लालच के शिकार होते हैं, प्रसित, कमाल कर दिया यार, कमाल, यार लिखा है तुने, आपने इस कलम की इधार को यूँए बनाए रखना मरे दोस्त, वैसे एक बात बता, किस ब्लेड से छीलता है अपनी पैंसल को, चल रहे भवानी, तूनी सुदरेगा, हाई, कहा है तो आज जल्दी आने के लिए कहा था ना तुझे, हाँ बस अभी निकल रहो, बाबा आगे क्या, अब वो कहाएंगे, उनका कोर्ट मैटर है, फोन भी नहीं उठाएंगे आज वो, ठीक हाई, मैं अभी ऑफिस से निकल रहो, जल्दी आना, हाँ? Your Honor, मेरा फोन बार बार बज़रा है, आधे गंडे से बज़रा है, मैं जानता हूँ ये मेरी बीवी का फोन है, हमारे घर में गडेश पुजा है आज, और मेरी बीवी पुजा का थाल ये, मेरा इंतसार कर रही है, लेकिन, मैं यहाँ खड़ा हूँ आपके सामने, क्यों? क्यों साथे, क्यों? क्योंकि मेरा काम ही मेरी पूजा है, Your Honor, और, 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 अरे क्या वावावाव, मुशारा चल रहा है क्या इदर? Don't get emotional, साथे, बिंदू की बात करो. Sir, बिंदू के डांसेज और एक्टिंग के बारे में बाद में भी बात हो सकती है, मेरी आपसे गुजारिश है कि, केस पे फोकस किया जाए इस वन्दू. साथे, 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 बिंदू की बात करो, याने पॉइंट की बात करो, जस्ट कम टू दी पॉइंट! क्या करता है? इंटरनेट? नहीं. मोबाइल? नहीं. अगर आज के बच्चों को सबसे ज्यादा करप्ट करता है, तो वो है अशलील साहित्य. आवारा पडोसन. जवानी का पुचाल. आंटी हसीना. तैंक्यू. आंटी हसीना. ऐसी अशलील किताबे पढ़ता है ये आदमी. जिस उम्र में ग्यान और भक्ति की किताबे पढ़नी चाहिए, उस उम्र में मस्तराम की किताबे पढ़ रहा है ये आदमी. अब आप भी बताइए, कि ऐसे गिरे हुए इंसान के साथ, बला एक मासूम और कैसे रह सकती? अब्जेक्शन मेलोड. मेरे मुअक्किल पे बे बुन्याद इल्जाम लगाय जा रहा है. एक बार मान भी लिया जाए, कि गुलगुले इस तरह की किताबे पढ़ता है, पर उसका इस के से क्या तालुक है? तालुक है, यार ओनर. अब आप ही सोचिए, कि जो इंसान इतना गिर सकता है, अश्लील साहित्य पढ़ता है, वो घर में बीवी के होने के बावजूद, बहार रंगरलिया मना सकता है, यार ओनर. मिलोड, मैं चाहता हूँ कि किसी भी नतीजे पे पहुँचने से पहले, या अदालत, इस केस के हर पहलू पर गौर करें, हाँ, सबूतों की अच्छी तरह से जाच करने, और केस के हर पहलू पर रोश्णी डालने के लिए, अदालत को थोड़ा वक्त चाहिए, हम, और अदालत पुलिस को यह हुक्म देती है, कि फॉरन गुलगुले के घर चापा मारकर और भी जितनी इस तरह की किताबें वो सब जब्त कर ली जाएं, और जब्त करके सीधी मेरे पास लाई जाएं, मैं उन्हें अच्छी तरह से पढ़ूंगा, मतलब अच्छी तरह से जाच पड़ताल करूंगा, तब तक के लिए या अदालत बरखास की जाती है, तैंक्यू यार, आप बाहर जाएए, कंग्रेचुलेशन सर, लगता है इस बार आपकी सिल्वर जुबली होई जाएगी, नई नई सतेश, सिल्वर जुबली होने में अभी एक और केस चाहिए, अभी तक तो यह सिर्फ 24 वा डाइवर्स केस है, हाँ भाई हाँ, आ रहा हो, आ रहा हो, जब भी घर जल्दी जाना होता है, यह कभी नहीं छोड़ता है, उसको छोड़ वो हमेशा बिजी रहता है, तो ग्यान गुरू का प्रोग्राम सुनना, यह लोग भी नहीं है, दो दुन का प्यार थोड़ी सी तक्रार, फिर हो जाएगी पूजा किसी और पप्पू की, साब, आपको वकील हो क्या, नहीं, पाइलट हूँ पाइलट, दिखता नहीं है वकील हूँ, डाइबॉर्स स्पेशलिस्ट, क्या बात कर रहें साब, आप डाइवर्स कराते हैं, साब, हमारे तो भाग खुल गए, साब, क्या मतलब? साब, हम अपनी बीबी से बहुत परिसान हैं, साब, हमारे भी टैवर्स करा देनें, साब, साब, हम जैसे गरीब का दर्द, आप जैसा लोग नहीं समझेगा, तो कौन समझेगा, साब? अच्छा बता, क्या प्रॉब्लम है तेरा? साब, मेरी बीबी न, छोटी-छोटी बात पर लड़ाई करती रहती है, जगड़ा करती रहती है, अब देखो न, साब, हर बात पर, इतना खुश रखता हूं उसको, बेलन लेके ऐसे-ऐसे जगा मारती है, साब, आपको मैं पसंद, तभी तो फस गया हूं न, साब, मारू के एक कान के दीचे, आरे, माबाप की पसंद पर उंगली उठाता है, नसीब वाला है तु, चो माबाप ने तुझे एक अच्छी लड़की पसंद करके दियोगी, या रोग दे, या रोग दे काड़ी, देखो, ये साथे हैं ये न, सिर्फ लव मैरिजिस का डिवर्स करवाता है, एरेज मैरिज का नहीं, I hate love marriages, ये ले, and keep the change, मुझे लव मैरिजी से सक्त नफरत है, काड़ा है, काड़ा है? शोब तो बरा, नुझ जुणती उपूरे चर्णी धातरिया, गए देवर्स्टे धरे, गणपाथी बापा, मुर्या, मंगलमूर्थी, मुर्या, मुर्या, मुर्थी, मुर्या, मुर्था, मी वर्जोन पुहेच तेरी करते हैं, अरे थाम थाम, गल, स्वाती बेटा, बहुत दिनों से आपका गाना नहीं सुना तो आज एक भजन सुना दीजी स्वाती अगर मन आगा ते सांगता है इतना है उड़ा नहीं पापा मैं आता है अरे मेरे लिए नहीं तो कुछ नहीं सिट के लिए सुना दीजी मैं आई के साथ पुहा बनाती हूँ मैं भी जाता हूँ मुझे लगता है अब हम इन दोनों की शादी के बारे में कुछ सोचना चाहिए साथे तुम तो जानते हो जब से स्वाती की मा गुजर गई है तब से मही नहीं उसको मा और बाप दोनों का प्यार दिया है अब वो बड़ी हो चुकी है खुद के फेसले खुद करती है लेटर डिसाइड आई डोंट माइन हाँ जानता हो आओ चलो आई मंगेश भाव चलो कॉल अगा बढ़ी मंगो मंगेश भाव कैसी आई कैसी है आई पर तो फोन नहीं किया तुने आई कि याद नहीं आती न याद तो बहुत आती है आई पर क्या करूँ, काम में इतना बिजी रहता हूं कि पता ही नहीं चलता जैनिफर कैसी है जैनिफर, आई जैनिफर बहुत अच्छी है लोग आपसे बात करना चाहती है हालो, आई कशिया इस अरे, यॉर स्पिकिंग मराथी आई इम रेली इंप्रेस्ट है आई, आई, लव यू लव यू, लव यू बिटा आई, गणपती बपा मोर्या अरे वा, मोर्या, मोर्या गणपती बपा मोर्या हेलो मंगेश, एक मिनिट, स्वाती ला बोलाईँ हेलो, मंगेश भाव हाँ, स्वाती, क्याल चाल सब बढ़िया, आप मुंबई को बाहरे हैं? सून, बेरी सून. नेक्स टाइम मुंबई आएंगे, तो हमारे घर पर पक्का आना है. पक्का, स्वाती, मैं जब भी मुंबई आऊंगा, तुमारे पास जरूर आऊंगा. जी, एक मिनिट. आई, बाबा क्या बार बार स्वाती को लेके पीछे पड़े रहते हैं मेरे? क्यों? तुझे नहीं पसन स्वाती? स्वाती अच्छी लड़की या लेकिन मैं उसको उस नाजर से नहीं देखता. तो तुझे कैसे लड़की चाहिए रे? मुझे, मुझे तो ऐसी लड़की चाहिए, जो धमाका हो. जो कट्सों ली थपड़. धमाका. नारा तो इल सांगला धमाका. पीछले चार साल से देख रहा हूं साथे. अब बस भी करो ना? बुलालो मंगेश को घर पे. अरे, अखिर वो भी तो दुमारा बेटा है. बेडा था. मतलब? था. वो मेरा बेटा था, जब वो सौफ़वेर इंजिनियर बना. मैं खुद गया था, पुरे कोट में. पेड़े बाटने फिरता था मैं. खुश था. तब वो मेरा बेटा था. तो? लेकिन, उस लड़की के साथ उसने जब शादी करने का फैसला किया, तब से वो उसका पती हो गया. वो वो, क्या है वो, नाम उसका वो? जेनिफर. हाँ, वो ही, वो ही. वो जेनिफर का पती है, वो मेरा बेटा नहीं है. ये देख साथे, अगर तू गहे तो मैं बात करूँ क्या उससे? हो सकता है, वो मेरी बात मान जा है. लेकिन हम मेंसे किसी को उसके साथ बात करनी ही, क्यों चाहिए? अरे, अरे, उसने सब कुछ किया है अपनी मर्जी से? सौफ़वेर इंजिनियर बना, तो पुना में जॉब बिली, तो पुना चला गया, हमें यहाँ चोड़के, वो भी उसकी मर्जी थी. उस, उस, जेनिफर के साथ उसने शादी कर ली, वो भी उसकी मर्जी थी. उसके सामने मैंने क्या किया, मैंने अपनी मर्जी का एक किया, उसको घर से निकाल दिया, उसने हमें उसके मन से निकाल दिया, मैंने उसे अपने घर से निकाल दिया, तो अगर वो जो कुछ भी करता है, उससे आप कुछ नहीं कहते, और मुझे एड़वाइस देते फिरते हो, वो भी वो भी बोलती रहती है मुझे और तू भी बोलता रहता है नहीं उसने मेरी मरिजे के खिलाफ जो कुछ भी किया वो गलत किया वो अपनी गलती मानके अगर वापस आना चाहता है तो मेरे घर के दर्वाजे खुले लेकिन गलती मानके आएगा तो नहीं तो नहीं आज आज किससे लड़की आई है जब इक दे तेरा पारा चड़ा रहता है कभी ठंड भी रखा कर आज क्या हो गया कैसे ठंड रखूँ ये गाड़ी वाले सड़को जागीर समझते सच बोड़ियो ममा एक दिन मिल गए न सब की गाड़ों के टायर पंचर कर दूंगी मैं ओहो बसकर अपनी ये चूचा पड़ पहला ही मैं अमृता को लेकर बड़ी टेंस्टू यार अब क्या हुआ फिर से नहीं डिमांड दो लाक रुपे दो लाक ममा दो मेने पहले हमने तीन लाक रुपे दियो उन्हें वही तो मेरी बेटी तो ना लाच्ची बेड़ी के बीच पस गई है क्या करो मुझे समझे नहीं आता वैसे तू से फोन कर ले ना हाँ मैं बात करती हूँ ममा आपकी याकी क्यों सुझी है रात बर सोई नहीं आप तेरे पापा ने सोनी नहीं दिया हा ममा सू रॉमैंटिक ममा ओ खाक रॉमैंटिक गैस बन गई थी सारी रात ना करता हूँ कज़िए ममा नो रॉमैंस अरे बाउजी फिर से छोले तेरी ता कड़ा जुती लावा चितर सारे दे सारे मेरे खाने पर नदर आए ओ एक पाद क्या मार दिया कोई बं मार दिया कोई टोईन टावर किरा दी तुमारी झाल प्धोची आएके एकी मार आएका सतिक्राव कि लिया और यार कैसे वह बहुत अच्छा हूँ इतने दिनों बाद याद आई तुझे मेरी हैं अंकल याद रोज आती थी बस एक काम से सिड्डी जाना पड़ गया और आज सुबह ही वापस आया हूं सीथ आपके पास आगया है यह मेरी जान और अब बताईये घर पे सब ठीक है अंटी खाका के मोटी होती जा रही है अमरिता और शॉन नो का क्या है अबर अमरिता अपने से सुडाल में है और शॉन आज ही कोई यह जो जाने जा रही है चैनल वह अपने दोस्त का एक चैनल है उसका नाम क्या है वो चालू चैनल चैनल में आप मिन सर येस कम इंद गमें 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 शनौ फिसेद कंपनी का राइटर है है इस बवादी अपरी जैंग का पसन है and she is Shannok Kapoor as a writer मैंने से यहां मुलाया है sir from when I can start my work what do you mean by when by आज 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 अबल कि अवी से sit down एक नए पिसोड के ओपर डिस्क्रस करना है sure sir yeah ah sit bolo sir मैंने तीन स्टोरीज रेडी कि हैं sir पहली लूंगी उठती है और इज़त लुटती है क्या उठती है लूंगी लूंगी sir दूसरी तो सुनिये सही थानेदार तो डर काई का sir तीसरी तो बेस्ट है अच्छा जमाना हैरान लड़किया परेशान फिर आया कास्टिंग काउच का शैतान परेशान जाले तो था कि लेकिन भाई बै बन्न नहीं है युना उवड्यू वसाला दो मंगता है अपर पाजकोन खुटिश मेетम के तक फिर्थ आप इसे जागे कर देक लिए ट्रहर द्रहर आप यह जागा चल्युटब वाल Pope प्रक्रवस्ट मैं ठोच्ट पुल्ट में धिय्ट हूं वह एुट ंनते लिए जगा गुटり इसे शर मंantage अणी अभष। तो ठीक है सर तो डान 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 वेरी गुल वर्क अन दाट तू क्या बोल रहा था आज मीटिंग में यह लड़की ना चन्नो बहुत तेज है बच के रहा नँ तू बड़ा बोल रहा सा मसाला मंगता है सर उसकी साइड ले रहा था अरे मैं तो तेरी साइड वह तू भीना अगाई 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 सो शुरुबाद अच्छी रही तुमारी यूल गो फार शन्नो थैंक यू सिट लुकिं फर गाइदें सपोर्ट कर वाई सी यौल तोमरो गाइदें संपोर्ट दूंगा इसको चोड़ना चल अचल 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 स्पद्दte मेरा मेरे को बत लेत हो राज मैं तरको कल मिलता हूँ शॉआ अच्छी तेरा ओने, हगा क्या है वे वेल युर्ज्स गूद स्भुाद्स जस्धूद्धूद्धूद्ध यह सुनते सुनते मुझे पांट साल हो गया पुतर कानी आगे में तो बढ़ा ना कितना टाइम लगाओगे तेरी जगा तेरी मम्मी होती तो अब तक शादी करके दो तीन बच्चे पैदा कर दी होते ने मेरा कहने का मतलब यह है कि बच देखो लड़का खांदानी है पंजाबी है और सबसे अच्छी बात यह है कि अमीर है और उसे भी बड़ी बात यह है कि आज सुपर दुकान पे आये था ओटल पे जुक के मेरे पाउच हुए उसने पापा प्लीज और भी गम है जमाने में इस शादी के सवा और पुत्तर गम तो शादी के बाद भी बहुत सारे मिल जाएंगे लेकिन यह खांदानी लड़का हाथ से निगल गया ना तो बात में पश्टाती रह जाएगी हाँ बस यह कहके न अपने अम्रिता दी की शादी करा दी पर मैं अम्रिता दी नहीं हूं पापा कि आप किसी भी गाई की तरह मुझे किसी भी खुटे से बांदो प्लीज शादी के लिए मुझे फोर्स करना बंद कर दो हत उती हर चीज की देख रही है कैसे जुबान चलाने लगी है जैसे सारी गलती मेरी हो चड़ो ना आप खाने पर कॉंसेट्रेट करो अब मुझको छोड़ उसको पूछ ले उसने भी कुछ खाया के नहीं खाया है शन्नो पुतर दर्वाजा कौल खाना खाले नहीं खाना अज़ा थीक है खाना मत खा दूद तो पिले खाने से तेरी क्या दुश्मनी ए ममा बोला ना मुझे ना कुछ खाना है ना कुछ पीना है अप लीज जाओ यहां से अचा ठीक है कुछ मत खा अमृता को फोन तो कर ले उसका फोन आया था हाँ हाँ हलो हलो दी हाँ शनू बोल वैसे मम्मी बता रही थी तुम्हारे ससुराल में कुछ प्राव शनू शांत रहे यार मां है वो बस कुछ भी बोलते रहती है तू ना उसकी बातों पर जादा ध्यान मत दें प्यार करती है ना वो मुझसे बहुत जयादा इसलिए फिकर लगे रहती है पर सच बताओ मेरे ससुराल वाले ना मेरा बहुत ख्याल रखते हैं और तेरे जीचुचे के बारे में मैं क्या बूलू वो तो मुझसे इतना प्यार करते हैं कि अब मुझे जिंदगे से और कुछ कि तेरे आज ओफिस का पहला दिन था ना कैसा रहार्च ऑफिस का पहला दिन इट वस गड़ बाकी सब ठीक है सिवायो सुधार सौथे के समच में निया तो से मुझसे प्रॉब्लम क्या है आज पता है मीटिंग में इतना अटिट्यूट दिखा रहा था ना कर वो टेंशन मतल मैं उसे समहाल लूंगी तू बस अपना ख्याल रख ओके हम हां कुछ पताना था तुझे ओ येस मेरा शो आने वाला है शार्प 9 o'clock चालो चैनल तू फटाक से टीव ओन करो देख ठीके हां ठीके ठीके तू रख फोन मैं टीव ओन करती हूं ममा मेरा शो आने वाला है टीव है है तू भल का टीव ब हााल है जाय छाजाने की तू हमाने आपिस दू को भषिए प्लें और नहीं है वाल लगता है अटे क्लीन बॉल करतेगा जातीन है अप्ले उसको कलीन बॉल बात में करना तुल को पले अफेले टीवी देख बता चलेगा हम टीवी आपिस श्यू पूरी फिलम इंडस्ट्री काला हुग अरे वाँ शन्नो वाँ तुमने तो आते ही एक अपते में कमाल कर दिया और वो तुम्हारी कास्टिंग काउच वली प्रोग्राम की स्टोरी की टियारपी तो वाँ वेरी गड़ा थांक्यू सो मचितू वैसे ना तुम मेरी मंकी में वा वह बहुत मज़िदार होगी वह मंकी मैं वाली स्टोरी भी तुमारी है हां पड़े सने ना आज ही मुझा सैंडमेंट दिया है नाइस नाइस कॉंगराच्स कॉंगराच्स थांक्यू सेड तु तो गया बिटे है I'm the one who writes the first draft and the last draft of the program I know Siddharth you are the one who writes the first draft एंड दफाइनल द्राफ्ट भाई कुछ दिनों से मैं देख रहा हूं तुम्हारे उपर काम का बर्टन स्यादा पढ़ रहा है इसलिए मैंने सोचा एक और राइटर लिया आता हूं तो तुम दुनों मिलकर कम्री का नाम हुंचा करो एंड सिदाथ ये सर ये इतू की क्या प्रॉबलम है कुछ खोया खोया नजर आता है सर वो उसकी गल्फरंड है ना नेहा जो की बिल्डिंग में रहती है गल्फरंड नेहा वो जो एक दो बार ओफिसमें भी आई थी सर उसकी कई और शादी पक्की हो गई है पूर चैप वोगे तीक है करी ओन थैंक यू सर ये ब्रिलियन सर या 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 दो यू ब्लीव इन मैरइच या फकॉस यू ब्लीव या ब्लीव या सिडिया क्या है तुमने मंकी मैं स्टोरी की लाइच कर दी क्या किस से पूछ के किस से पूछ के मतलब I didn't get you, who are you? Excuse me वो प्रोग्राम मेरा है वो असाइमेंट पते है सर ने मुझे दिया था असाइमेंट चाहे जिसका भी हो जह तक फाइनल ड्राफ्ट का सवाल है Miss Shanno whatever your name is वो मैं डिसाइड करूँगा उसमें क्या होना चाहिए या क्या नहीं नहीं Now excuse me, I have better things to do तुम गई नहीं तक Whatever इस शैतान से कोई ना बचा ना राजा ना रंक और इस तरह से चागया ना तक भवानी क्या बोल रहे है आर्तु कड़े क्या जिए यह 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 जिए श्कृट किस ने डि शन्ट किसने दी श्यूने We are running out of time, Sitt Sitt रे यार समझा उसको वुफ। अज़ सब क्या है शन्नो? क्या है? मैं जब एक बार स्क्रिप्ट फाइल कर दी थी तुम्ने उसमें दुबारा चेंजिस कर दी है Sidd, मैं प्रोग्राम, मैं असानेमेंट, मैं स्क्रिप्ट मैं अई रवाराइब से लास्ट राफ, न तो यू क्यों सिट, सब क्या है, मैं यूपूड़ाइब से रवाराइब, यूपूब। यूपूब। इंपॉसिबब भवाणी, यू यूपूफ। यूपूद। भवाणी, तेक दिस और शूट यूपूड़ाद। शूट सिट, बढ़ेब। प्लूट प्लूट अब मैं जो ती अब टूमने कुछ ने किया तुम तो कभी कुछ करती नहीं हो यूनल वाट जिट तुम्हेन उस्से कुछ जादाई ही प्रॉबलम है तुम्हे एक काम करती हूं मैं यह जोड़ देती हूं और भी गंमे जमाने में इस जोब के सिवा और मेरे मेरे इतना तो टैलेंट है कि मुझे इससे बहता नोकरी मिल जाएगी ना ना तुम क्यो नोकरी चोड़ रही हो I think I should leave this job I think I should do some more intellectual media rather than this TRP game so all the best and you keep this job excuse me sit sit I'm talking to you क्या चल रहा तुम दोनों के बीच में ये स्टोरी स्टाइम पर क्यों नहीं आ रही है मुझे दुख इस बात का नहीं है कि तुम दोन एक दूसरे को कौपरेट नहीं कर रहे हो लेकिन दुख इस बात का है कि you people are not taking your job seriously you don't respect your jobs sir वो टैलेट keep quiet क्या कह रही थे तुम कहीं और जॉब मिल जाएगी इससे बेटर जॉब मिल जाएगी and you Mr. Siddharth you want to do intellectual media intellectual media my foot क्या होता intellectual media नेताओं के भाशन उनके इंटर्यूज गंटों तक लाइव टीवी पे law and order की बाते चर रही होती है और नतीजा क्या निकलता है सर आपको यह सब किसने बताया I have my own people मेरे अपने जासूइस हैं जो सब पे नजा रखते हैं but let me tell you one thing you both have disappointed me like anything today जानते हो लूंगी वळा बाबा यह के अंदर है वो आज कास्टिंग काउच वो स्टोरी बाहर आई तो हजारों लड़किया हमसे मिलना चाहती थी क्यों they just wanted to thank us और तुम दोलों को लगता है कि मैं टीर पीस के लिए इस चैनल को चला रहा हूं कान खोल के एक बात सुन लो यू बहुत अगर नो क्रीक करना चाहते हो यहां पर तो मिलके करनी पड़ेगी वर्ना दोनो get out from this office um sir sir i'm extremely sorry sir um मैं आपको श्रिकात का मुखा पक्का नहीं तूंगी sir दुबारा I'm sorry yes sir मुझसे भी गलती होगी मैं गुष्य में कुछ जादे बोल गया एक चांसो बनते है सर हम आपको फिर शिकायत का मुका नहीं देंगे oh sir sir friends friends all right mm-hmm एक मुका देता हूं friends लेकिन तुम दोनों को यह पुरू करना होगा कि तुम दोनों मिलकर काम कर सकते हो और अच्छा काम कर सकते हो अ बट सर यह हम प्रूफ कैसे करेंगे मतलब सर हमें करना क्या होगा हां एक ऐसी न्यूज लानी होगी जो शेहर में तेहल का मचा दे समझ गए समझ गए सर अच्छा क्या हो सकती है यार क्या श्टिंग उप्रेशन नहीं यार पुराना हो गया हुँछ नया कुछ अलग हमें ना कुछ हक्य करना होगा सिट शायद पटेल ने हमें यहीं असाइंडमेंट दिया है कुछ हटके अरे ही तू भाई सब ठीक तो है ना ही तू और वेल ही तू मिरजान क्या हुआ तूझे निहा की शादी एक मेने से प्रीपोन होगी है मेरे भाई हम दोनों को लग रहा था कि हमारे बास एक देड मैना है ताकि हम घरवालों से बात कर सके उन्हें समझा सके लेकिन नहीं अभी और कोई चारा नहीं यार भागना पड़ेगा क्या बोलता है सिड नेकी और पूछ प प्रोग्राम बन सकता है नहीं और जीत हमेशा महबबत की होती है ओ येस है कॉन्सा प्रोग्राम क्या दिमाग नहीं खराब होगे तुम लोग का अच्छा बेडा अपना टाइम अधा पतली गली से निकल लिये हां दुनिया की इसी सोच की वज़े से ना कितने लोग हैं जो पंजाबी पर अब वक्त आ गया है बगावत का मेरे शेर तुझे अपनी मुहबबत को पाने के लिए लड़ना होगा मैं तेरे साथ हूँ तुझे निया को बगाना होगा और इसका अब लाइफ टेलिकास्ट देखेगी पूरी दुनिया है मैं हूँ सिद और ये है शनो है अरे चारूरो अरे घिल्दिया जो जो लाइफ प्रोग्राम क्यों को लिए और आपको मजा अरे पहुं मज़ो आपसे यार तुराँ देखो किसी पे ऐसे हस्ते नहीं हौ उनके माब को कितना दुखोगा तु जो जो आम अधिर बिल्डिंग से कौन सी लर्की भाग रही है तुमको क्या करना देखो ना मौज़ा देखो अरे बाबा दूसरे का भी सोचो है सशलवार शदुशाशलवार काली निजी लड़की है न घर पे बोशो चुप को रहे है कि हो बेजानो कौन भाग रहोगा है अरे वो गुपता जी का लड़का ही होगा यह तो अपनी नया है बंगालन मज़ा आएगा बोला था ना मैंने इसको न किसी लफंग ने फसाया होगा हां अरे लपंगा हो के पगंभा हो लेकिन अबी शोगा भी तो मज़ा लेना तू अरे विचारी भाग रही है तो नेहा शोपुनाश है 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 भगवान ही तू है अरे ही तू है अपना ही तू चलो अरे उड़ो खाना छोड़ो चलो कि मैं ही तू हूं और मैं नेहा से शाधी करना चाता हूं हमने हमारे घरवान लों को मनाने की पूरी कोशिश करके देख लेकिन वह राजी नहीं इसलिए हमने भाग के शाधी करने का फैसला किया है मेरा नाम है नेहा बैलर जी और 24 साल की हूं यहिक बहुत प्यार करती हूं इसलिए बुझे से शादी करने का फूरा हक है लेकिन मेरे माबाप मेरे माबाप जब दस्ते मेरी मेरी शादी उस त्रिंग को चैटर जी से करवाना चाहते है कि नाई मैं तो पस हितों से चाह्दी करूंगी कि अचाहि कि आपको अचाहि नीज अचाहि कि फिर ने अचाहि तुम्हें ने अचाहि कि फार्ट शांबर अचाहि कि आपकोई अभर्य आप है यह था पर दो देख्या शूप दो रहे मैं थिखिर हूँ को आप फिर्प यह स्कुर करना नहीं चाहते हैं यह तो शिफिक ट्रेलर था आप लोगों के लिए क्यों हाँ हम बागे भी शादि कर सकते थे लेकिन हम भागे शादि नहीं करेंगे लेकिन हम अगर सबस्क्राइका। प्रिल्यं जोड आज पर जो ड्रख से घ्रिय। जो रहुत सyorsun धर्वाइब दूस्योग का वड़नी जो अच्छा को यंद्टास्टी गर्ग्म यह ब्रिल्यूंट सिर्टीज उसर मैं फ्रिल्यूंट सर्टीज इंट्य। सब्सक्राइब करें एंसे किस बारे में अर्यूट एची उनकी उनकी कुछ रहेंगे अर्यूज आजी उनकी थ्रूष रहेंगे प्लिप अर्यूज के मतलब अपनी फैमली से सोचाइटी से बगावत करकर प्यार को हासिल करना बच्चो का खेल लेह हैं प्रबजी, प्लीज, प्लीज, मेरे भी एसा बंदा भेज़ दो, प्लीज तुम्हे भी शादी करनी है? अफकोर्स शादी करनी है बट, यूनो वाट, मुझे कोई जल्दी निया, मतलब, I can wait कैसा लड़का चाहिए तुम्हे? यूनो वाट, मुझे ऐसा लड़का चाहिए रिच और हैंडसम माला, हार लड़की की टिपिकल च्वाइस एक्स्क्यूस मी, कोई कबल सरी नहीं है, हाँ मुझे एक ऐसा लड़का चाहिए, जो लविंग हो, केरिंग हो, जिसका सैंस अफिमर अच्छा हो, जो दिलका साफ हो, पैसा नहीं भी होगा तो चलेगा, मतलब, हम दोनों मिलके कमा लेंगे, पर दिलका अच्छा होना चाहिए पैसे, तुम्हे कैसी लड़की पसंद है, मुझे, मुझे क्यो चाहिए लड़की, तो क्या तुम लड़के से शादी करोगे, डॉंट टेल मी और गे, हाँ, हेलो मैडम, शादी में अपनी पसंद की लड़की से करूँगा, ये बात तो फाइनल है, अच्छा से, हाँ, सपो अच्छा से अच्छा से लड़के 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 से मुझे पसंद है और एप आई बाबा को भी पसंद आईगी Suzy? नो Suzy तो Catholic है वरोबर और रिच्छा वो तो गुजू है तो तो तेल मी मेरे लावा इस अपजाबी और कॉन है? तुम्हारे लावा इस दुनियमे और कोई नहीं Sidd? हाँ हाँ इस इत अ.. प्रपोजर? हाँ तो आईडरी पॉर्टर के थे? अरे बोल्या आई हाँ सबच्च्चोध है यह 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 वाई है छोट छोट यह मिलो अरे पाँ, प्लेट नहीं अरे अरे प्लेट अफे यारा तो जु उसे मिला तो feeling जागी सास मेरी तेरी और भागी तुझसे मिला तो feeling जागी सास मेरी तेरी और भागी नीद वीद जैनवेन सब लगा है बैन नीद वीद चेन वेन सब पे लगा है बैन दिल भी हुआ है फरार ऑडोमेडिक, ऑडोमेडिक, ऑडोमेडिक होने लगा है प्यार व्यार, प्यार, प्यार, प्यार ऑडोमेडिक ओने लगा है प्यार व्यार, प्यार, प्यार, प्यार और उर सयंके कम व्यार, प्यार, प्यार, प्यार simple तेरी हाहिशों का नशा चड़ता जाए चड़ता जाए हम पीछे रहे गए आगे दिल बढ़ता जाए बढ़ता जाए इसे अब रोकना जाते हुए टोकना बस मेरा ही है यार Automatic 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 होने लगा है प्यार व्यार प्यार व्यार प्यार Automatic होने लगा है प्यार व्यार प्यार व्यार Automatic होने लगा है प्यार व्यार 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 और उमेरिक होने लगा है प्यार व्यार प्यार व्यार प्यार मेरी बाहों में अब तेरी बीतें की ये राते सारी होठों से ना कुछ भी कहे आखों से हो बाते सारी तू ना हो सामने तो मेरी धड़कने तू ना हो सामने तो मेरी धड़कने चले से करें इनकार और उमेरिक होने लगा है प्यार व्यार प्यार व्यार प्यार लिख यू लिफ्ट क्यों? अरे, उसको पैसे क्यों दिया? शन्नो, क्या है यह? किदर है वो? लिफ्ट में रास लीला जीहा दोस्तों, इन प्रेमी जोड़ों ने कुछ भी नहीं छोड़ा पार्क के बेंच, समुंदर की चटाने, जर जर इवारते और यहां तक की वेल्डिंग्स की लिफ्ट भी आप इन प्रेमियों की रास लीलाओं का अटा बन चुकी है Sid, तुम कमाल का काम कर रहे हो, अपने पापा से कहना है, मैं उन से मिलने वाला हूँ पता नहीं क्या खा के पैदा किया इसको But I must say, he's a lucky man And Shano, you are brilliant And I, sir? Bahwaani, तुम तुम हमेशा अच्छा काम करते हो, in fact you all Thank you, sir Sir? Yes? Sir, you're so brilliant Excuse us Okay, carry on Come, come, come Sid, कमाल कर दिया है, लिफ्ट मे रासलीला वह What subject उंड़ा है? ऐसे ऐस आइडिया तुमें आते कहां से? Bahwaani, यह मेरा नहीं, Shano का इडिया था ऐसे ऐसे आइडिया नहीं, Shano को याते हैं Hmm? Sathe, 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 Sathe कान है यह लॉंड़ा? मेरा बेटा, सिद्धार, Sathe, Sin और यह मजाग लग रहा है आपको देड़ घंडे तक वो पब्लिक टॉइलेट में ऐसे नाक पे रुमाल लगा के बैठा था तब जाके यह तस्वीरे मिली है मेरे बेटिक हरकतों पर मुझे शक होने लगा था बाल बनाता था पर्फ्यूम छिड़कता था उसके पीछे डेटेक्टिव भेजाओ तब जाके मिली यह तस्वीरे और मैं तो मैं तो धरानी इस बात के लिए हूँ कि मेरे होनहार बेटे को यह पूरे शेहर में और कोई नहीं और आपी की बेटी मिली ओ भाइसाब आपको जितनी हैरानी हो रही है ना उससे जादा तो हमको परिशानी हो रही है क्योंकि आपका और हमारा तो कोई मैच ही नहीं है कहां हम घानानी लोग स्कॉच के साथ बादाम और पिस्ते खाने वाले कपूर्स और कहां आप वो साथे कांदे पोहे और चाय पीने वाले यह रिष्टा तो होई नहीं सकता यह रिष्टा होई नहीं सकता नकली स्कॉच पीपी कर आपका दिमाग भी बादाम के साइस का हो गया है कपूर्स कभी नकली स्कॉच नहीं पीते समझे अरे नकली असली की बात नहीं यह दिमाग की जाओदे आपने कह दिया रिष्टा नहीं हो सकता लेकिन ज़रा सोचिए अरे दोरों पड़े लिखे हैं अच्छा खासा काम कर रहे हैं भाग के शादी कर ली तो क्या कर लेंगे हम देखिए अब हमें भी इनकी भावनाओं को समझना चाहिए इनकी खुशी में ही हमारी खुशी है बरोबर बोलते ने मी मैं तो दुश्मन हूँ न हूँ उसका आपर बाप का हूँ मैं मुझे तो मेरे बेटी की कुछ पढ़ी ही नहीं है अगर हम इस रिष्टे को हा कर भी दे तो भी कुछ नहीं होने का वो लड़के के माबाप खिलाफ है इस शादी के दो दिन का जवानी का जोश बाप कौन? मा कौन? साल में एक बार हैपी मदर्स डे बाप की तो जैसे कोई गिंती है यही नहीं आपन टूमी सालम गाप बगाता एक बेड़ा मैं खो चुका हूँ अब दूसरा नहीं खूँगा इस बार मैं किसी के नहीं सुनूँगा पह गयाने असे अपपा तभी मैं कहूँ कि त्यार शार हो के कहा आ जाती है इससे मिलने जाती है आने दो आज उसे मैंने इसकी चित्रोल लाकी ना चुपकर अकल करा है तेरी घुटनों में दोनों पड़े लिखे हैं अच्छा काम कर रहे हैं अगर भाग के शादी कर ली तो क्या कर लेंगे हम हाँ वैसे कहा तो आपने सही है क्या कर लेंगे हम लेकिन क्या करें हम में पूछा आँ क्या क्रें एक मिनेट चाह모ए एक मिनेट बाबा जी कर बाबाजी आओ मुझे गन्य के क्षेट किउन दिखाई दे रहे हैं गूने के सब जाओ गन्य का जूस्किवनने फसल खोड बखोड जाएगी जए हो गाभा जी की प्रणाम खुछ रहो गाभ अरे बेटी बाबाजी आजो आजो हाँ जैव बाबा जीति रहो गैव सुना ओंव ते बाबा वो टेपन बेटी है गलत लड़के की संगत में पढ़ गई है कैं कोई कि उच नीचो गई तो क्या करेंगे आप एक कुछ कर सकते हो बाबा बचालो उसे कि बाबा बस आप का ही शारा है मुझे ना कई भार डर लगता है कहीं मेरे हापों से कोई गलत काम नहों जाए चीड़ चीड़ी बहुत करते हो सई का अपने बाबा सई का इनका पारणा मेशे ही आई रहता है मिलन हो गया क्या है जी मिलन का मतलब संभोग इंटर कोर्स शेक्स हो गया अब बाबा आप से क्या चुपाना अब तो कई कई दिन हो जाते हैं इसकी बिवारी है और ब्लड पेशर है तोड़ी गैस की भी प्रॉब्लम है इश तुम दोनों की नहीं बच्चों की बात कर रहा हूं नहीं नहीं बाबा ऐसे कोई बात लग तो नहीं रही मुझे अपनी बेटी पर पूरा ब्रोसा है पर जमाने का क्या करें बड़ाए खराब हैं कल को कोई यूच नहीं चोगी तो हम तो कहीं मुझ दिखाने लायक नहीं रहेंगे न बाबा कुछ कीजिए बाबा गोल गप्पे मुझे गोल गप्पे क्यों दिखाई दे रहे हैं गोल गप्पे है आकरी बार तुमने गोल गप्पे कप खाएं वो तो एक अरसा होया बाब जब से पाइल्स की शिकायत होई है तब से बाहर का खाना बंद कर दी अब तो जो ये बनाती है वो ही खाता हूँ जाओ गोल गप्पे खाओ रासते खुद बखुद खुल जाएंगे जै हो बाबा, जै हो जै हो बाबा जाएंगा छोड़ा साघे चलो कोई गुलगप्पे वाला इस तरफ आप ना पढ़ा यहां क्या करने तो बस यहां क्लाइंट पिंटी के लिए था तो लेकिन आप यहां क्या कर रहे हैं मैं यहां पर गोल घप्पे खाने आऊंगा गोल घप्पे की दुकान पर जलेवी खाने तो आऊंगा निए लड़के का बाप है इसका तो बैंड बजाता हूं अभी आप एक बाद क्यों कर बाबाजी की बात याद है ना यही तो उनका इशारा है रुको मुझे बात करने दो आप तो एमी घर्मी खाओगे अब भाई साब वह में पता आपको रिष्टा पसंदी है वैसे हमें भी कोई खास दिल्चस्पी नहीं आपके बेटे में अब आप ठहरे वकील आपी कोई रास्ता निकालो यह तो गर्मी पर मेरा तो अब ज्यादा सवजदा लगती है इनसे अब देखिए अब बताईए मुझे बताईए साइट तो जाज़ा रहा हाँ हाँ जी बोलिए देखिया मैंने सोचा है कि चुबात हम कहेंगे वह मारेंगे नहीं तो वह अपने आप मान है ऐसा कुछ करना पड़ेगा हाँ तो ऐसा कुछ बताई या बताता हूं बताता हूं देखिए एंगेजमेंट हो जाने के बाद तीन महीना आपकी बेटी हमारे आ रहेगी लेकिन सिड आपके घर रहेगा दोनों एक दूसरे को अकेले में मिलेंगे नहीं अब क्या है आपक दूसरे के लिए नहीं है तिक जब है नहीं मैं दारू नहीं थमसाब हाँ हो गई विगल चली पानी पुडि तुझे क्या अलिया अरे बेटा है तुमेरा तेरी खुशी में हमारी खुशी है मतला कोई लाड़की वड़की अगर कोई पसंद की है तुने तो बता दे ममा उसका नाम सिधार साथे है नेरे ओफिस में काम करता है देखा साथे पंजाबी नहीं होते साथे बाबा वो मेरे साथ ओफिस में ही काम करती है अचा उसके पापा का एक रेश्टरॉंट है डाबा कुछ नहीं आगे बूल ममा महराश्टन है पर बहुत अची फैमली से बिलोंग करता है पापा आपको पता है उसके डैड ना बहुत बड़े लॉयर है बाबा बहुत अच्छी लड़की है वो प्लीज एक बार मिलो ना उससे उसे क्यों मिलूँ अरे उसके घरवालों से मिलूँगा जा जा के बता दे उनको अगले संडे हम आएंगे लड़की के घर लड़की देखने है जा आप आप दुनों इक बर उससे मिल तो लो फिर जैसा आप लोग आओगे मैं वैसक करूंगी पका आप बताओं ठीक है अगले संडे पका अगले संडे को अगले संडे को अगले संडे को मैं अभी फोन करता हूं को कि यहाँ अला वहाँ वहाँ दो लो जी आप लेंगी नहीं थैंक लेली चे नहीं मना कर रहे हैं वह उदर कुछ आप लो सिट शन्नो सिड देखो हम तुम दोनों की भावनाओं को समझते हैं इसलिए इस शादी से हमें कोई भी एत्राज नहीं लेकिन तुम दोनों को भी हमारी भावनाओं को समझना पड़ेगा अब क्या है शादी सिर्फ दो इंसानों के बीच में नहीं होती वो दो परिवारों के बीच में होती इसलिए ये बहुत जरूरी है कि तुम दोनों एक दूसरे के कल्चर फैमिली वैल्यूज को अच्छी तरह समझ लो और वो भी शादी से पहले इसलिए हमने ये तैय किया है कि एंगेजमेंट के बाद सिड तुम तीन मेहनों तक मिस्टर कपूर के घर पे रहोगे और शन्नु बेटी तुम हमारे घर पे रहोगे और इन तीन मेहनों के दौरान तुम एक दूसरे से मिलोगे नहीं और अब मेरा ढावत तुम ही चलाना है और शन्नो ये ऐसे कपड़े नहीं चलेंगे साड़ी पहनना सिख लो लावकार तुम ही जरक अप्पभस्ता काई मना अलू मीन क्यूं डरा रहे हो बच्ची को मैं काई नहींगा मैं मैं सिखा दूंगी तुझे हाँ वें जी आप मेरी बेटी को साड़ी पहना सिखा दीजिए और मैं आपके बेटे को आठा गुंदा सिखा दूंगा देखो जी मुझे तो इनना पता है वे देरिस अविल ना देरिस ओल्वे सगे ममा वेर देरिस अविल देर्स अवे बाई साफ मेरी बीवी की इंग्लिश ना उसका कोई तोड नहीं है ओ छड़ो जी आप तो जी स्मोसे काओ हमारे थाबे के बने पुतर यह भी बनाने सीखने पड़ेंगे खरवे चरवे तो यह थरेज़ किन लेंडरेंचन यह तो लोगोंका प्राइड फ्यूचर रहाई तो अपने बात कर लूंगा तुम अपने पापा कर दूब कर दो प्लीस सर हम प्यार का इंटाहन देना का यह सार तुम लोग अपने प्यार का इंट्यान क्यों लेह हो सर प्लीज आप तो हमें सपोर्ट कीजिए मगर एक शर्थ पी वो रेजर्वेशन बूली जो वो तो मैं सब्सक्राइब करूँ लेकिन जैसे तीर मेने कंप्लीट हो जाते हैं अब दोनो चालू चैनल में वापस आजाओगे हाँ अवार्ण तो लुक आपको अवार्ण वीजर्थ प्लेश इस सब्सक्राइब का तो जापको अवैं तो अब वाग झाले हो ऑग प्लाइब कर दोनों थे यह था विए तो आई मैं आपको आई बुला सकती हूँ ना क्यों नहीं बुला सकती अगर मैंने तुछे अपनी बेटी मानी है तो रिष्ण में मैं तुम्हारी माँ हुई है ना हाँ तो आई मैं ये पूछे थी कि आप इस बस्ती में कबसे बढ़ा रहे हो मेरा सेध होने के बाद मैंने कुछ दिनों की छुट्टी ली थी हाँ तब मेरा मंगेश पांस साल का था और शिक्षा भी शिक्षा कौन शिक्षा मेरी कामवाली बाई शांता उसकी बेटी अच्छ मेरे मंगेश के साथ खेलने आती थी उसकी किताबे खोलकर पढ़ने बैठती थी और फिर शांता का काम खतम होने के बाद अपने आई के साथ घर वापस चली जाती थी चोटी सी थी एक दिन मैंने शांता को पूछा तब मुझे पता चला कि वो अपने बेटे को स्कूल क्यों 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 क्योंकि वो लड़की है तब मुझे सडनली बहुत फिल हुआ कि इस देश में ऐसी कितनी लड़किया होंगी जिनके नाम में ही सिर्फ शिक्षा नसीब है किस्मत में नहीं और फिर मैंने टीचर का जॉब छोड़ दिया और यहां इन बस्ती के बच्चों को पढ़ाने लगी पर आई बाबा ने आपको रोका नहीं मतलब ऐसे बस्ती में आके पढ़ाने के लिए उन्हों नहीं तो मुझे एंकरेज किया है तेरे बाबा बाहर से जितने सक्ट लगते हैं उतने ही अंदर से नरम है वकील है ना अपनी फिलिंग्स को चेहरे पर कभी आने नहीं देते अब तो पक्काई मैं भी आपके साथ इस बस्ती में रोज बढ़ाने आऊंगी पक्का पक्का आई हाँ आप और बाबा बहुत स्वीट हो इसे माराथी में कैसे बोलेंगे काई आप और बाबा बहुत स्वीट हो उसे माराथी में कैसे बोलेंगे काई नहीं आई बाबा तुम्ही धोगा खूब गोड़ा हाथ आई बाबा तुम्ही खूब गोड़ा हाथ हाँ बर बर पर किती गोड़ा है ना हो पूर देखे न कुछ दिन ही हुए इसे घर आके ऐसे लगता है अपने घर की बच्ची है हो की ने पता नहीं वह मेरा स्वित कैसा होगा कुछ खाँ पी रहा होगा की नहीं ये बता तु वकील का बेटा वकील क्यों नहीं बना अंकल बच्पन से शौक ता कहानियों का लिखने का तो मैं लाइटर बन गया अच्छा लेगा बन गया लेकिन तु करता क्या एक्जैकली चैनल में क्या तेरी पूस्ट किया है जी मैं कॉंटेंट हैड हूँ बच्पन से राइटर बनने का शौक था लेखक बनने का.. जी अंकल शोकर रहा हिरो बनने का शौक नहीं बढ़ा तेरे को वरना पता नहीं क्या हो जाता यह क्या बना है पैग अबे तेरे बाप ने तुझे ड्रिंक बनाना भी नहीं सिखाया वो नी पीते तू तो पीता होगा जी या सिर्फ बियर अबे बियर तो लड़कियां पीती है सिर्फ बियर अबे ड्रिंक तो मैं करता था 14 साल की उम्र से ही सिर्फ नीट और बाई गाड एक बार जब टन्न हो जाता था था ना उसके बाद जो जो रुमाली रोटी हवा में उपर जाती थी जख अच्छा ऐसे बनाते हैं मुझे भी सिखाओ ना पूरा चोड़ना भाई ये काम मेरा है तुम कानी वानी लिखो हेलो हलो सिट क्या कर रहा है तेरे बाप के ढाबे में काम कर रहा हूं आटा गुंद रहा हूं रोटिया बना रहा हूं और उसके ओपर तेरे बाप के ताने भी सुन रहा हूं और तू वहां पर आश कर रही है मैश गर रही हूं यहां आई और बाबा का ख्याल कान रख रहा है और तुझे पता है मैं माराथी बोलना सीख रही हूं और तो और आई की साथ बस्ती में बच्चों को पढ़ाने भी जा रही हूं और तु तु मुझे ऐसी बाते बोल रहा है अच्छा सुनना एलव यू बोलना प्लीज सिधार भाई बार मैंने बुलाय आपको जल्दी वेटर भी बना दिया मुझे जाना है बिजी हूं भाई हलो हलो सिट सुनतो कमाले यार तु तो कुछ खाई नी रहा है खाली चावल गारा है रोडी जोडी ला रहा है ज्यादा हो जाएगा जिकन पिला चिकन ले लेड़ा है अंकल मैं क्या कह रहा था शिट यहां पर आपके टब्बे पे और शण्व वाहां पर सिट के गर पे वोपी साड़ी में I think this is not fair अंकल अंटी मुझे लग रहा है की जात्ती हुई है जात्ती बाती कुछ नहीं है बड़ी सिंपल सी बात है जैसे आज कर लड़का लड़की कहते हैं कि पर शादी से पहले हम एक दूसरे को अची तरह जान ले वैसे हम कह रहे हैं कि लड़का लड़की जो है एक जानवरों के उर्गाजम के उपर भी रिसर्च और रहे हैं जानवरों के उर्गाजम के उपर भी कि यह मामूली बात नहीं है और हर किसी के बस की बात नहीं है यहां ऑन्टी वह और गयनेसम अनिमल और गयनियुम हां को यहार एक बात मान नी पड़ेगी भाई कोई हाथ नहीं पकड़ सकता मेरी बीबी का अंग्रेजी में चड़ो जी आप तो बसना मेरी तरीव करने के बाने ही डूणते रहते हो क्या करूँ मेरा ना दिली कुछ ऐसा है तेरी अंग्रेजी है तो अंकल मेरा खाना हो गया है मैं चलता हूँ वो का जा रहे है पुतर काम बहुत है जी अरे अचाँ आचाँ आचाँ जाएंगे जाने दे ना उसकी बहन की शादी एदस काम होंगे घर पे उसको कोई ने एक दिन में दस काम जाने है आप बीना बड़े अर्कुलिस अर्कुलिस? ने ने अंकल उनका मतलब है रिडिकुलिस अंगलिस देखा दो दिन में कितनी अच्छी तरह मुझे मिसंडेस्टेंड करने लगाई ये और आप लोग अंटी वो मिसंडेस्टेंड नी वो अंडेस्टेंड यार इनका कोई हाथ नी पकड़ सकता अंग्रेजी में थैंक्यू पाबा आशीश की भेन की इंगेजमेंट है और उसने आप दोनों को भी इंवाइट किया है मैं क्या करूंगा वो वो शोर शराबा वो नाचना काना वो सब मुझे पसंद नहीं है मैं तो दारू भी नहीं पीता तुम्हें जाना है तो जा आई नहीं बेटा मेरा मन नहीं है तू एक काम कर तू स्वाथी के साथ चली जा उसकी कंपणी मिलेगी तुशे ठीक है आई स्वाथी गया करेगी वहां जाके स्वाथी दर आओ अशिश यह मेरी बहुत अच्छी दो स्वाथी और स्वाथी यह हमारा दुखन का भईया और मेरा बच्पन का गोड़ आशिश हाई है हालो मुम्मी आगी मैं बात में मिलती हूँ तुमरे बात करो तो आप हैं स्वाथी जी फाइंगली शन्यो से आपके बारे में बहुत कुछ सुनें सिंपल लिविंग, हाई थिंकिंग, आखिडेक्चर में गोल्ड मडलिस और भारतय सबतय और संस्कृति में बहुत रूची है आपकी शन्यो कि ता आदत है बड़ा चड़ा कर बोलने की आई डूंट थिंक स्वा मुझे लगता है उसने जो कुछ भी बोला है बिल्कुल सही बोला है और क्या चल रहा है अजकर? अभी अभी मैने कंपणी जोन की है, M.C. Thompson M.C. Thompson? जी I don't believe this उसी बिल्डिंग में हमारा भी ओफिस है और हम आज मिल रहें फाइं You know what? We should beep more often कापूर सहाब वक्त आ गया है अपनी अगली चाल चलने का आप बिल्कुल चिंता ना करो साड़े सहाब आज मौका भी है और मौके पे मैं चौकल लगाई देगा स्वादी स्वादी जल्दी चल जदो नच दिये दे सीधू पत्ता लेके मुंडे तक देने सीटा उते बैबैके जदो नच दिये दे सीधू पत्ता लेके मुंडे तक देने सीटा उते बैबैके जदो हिले तेरा लाक साठी हिल दी नई आख पाटी विची कतुयों लगें फिट सोनिये तेरा ठुम का तेरा ठुम का सुपर हिट सोनिये बल्ले जवानि बडला साल आगया बले-बले जबनी बला साल गया अदी मारकी में नची दी जावाओं ये फ्लोर ते पुचाल गया बल्ले-बले जबनी बला साल गया बल्ले बल्ले एज मानी वाणा साल आ गया तू मानी या ना मानू ओ चोदुनी दा चन तेरे मुखडेनू है जुमदा जाद लग्ये दून चन डीजे फाडिके बटनू उच्ची कार दिन दा वाली अमदा तेरी अखियाँ दिलिकर वीके डोल दे सबीकर अज्ज सानुमी पिला दे लिट्टल विट्ट सोनिये तेरा टूम का सुपर हिट्ट सोनिये ओ देसी बजजी जान्दी पीट तेरे रुक देना फीट ओ ओ देसी बजजी जान्दी पीट तेरे रुक देना फीट होई जान्दे बार बार तेरे ठुम के रपीट जदो नच दिये दे सीदू पटा लेके मुंडे तक देने सीटा उतने बै बै के लैला बान के तुमारे जिन्ने मजनूने जारे लाला बाण के दुमारे हैं जिन्ने मजनूने जारे फेर वीद तिया सिते नूकलीन चिट सुनियें तेरा ठुम का, तेरा ठुम का, तेरा ठुम का सुपर हिट सौनियें तेरा ठुम का, तू तो कुछ ले ही रहा है, बादाम है, काजू है नहीं नहीं, अंकल सिर्फ बियर प्रियर विद पीनट्स, बॉल चना, चकना, एक बाद पोचू से, जी, आशीश और तेरी उन में कितना फर्क होगा, ज्यादा से ज्यादा दो-तीन साल का, अब दे कितनी सी उमर में उसने कितना कुछ कवा लिया, क्या कुछ बना लिया, कोठिया, कारे, और एक तुग है, बियर विद पीनट्स, क्या कर कर रहा है, तीस, चालीस हजार रुपे की नौकरी, जलन नहीं होती तरकोष से, जैलिसी नहीं फील करता है, सच बोलू अंकल, हाँ, खुल के बोल, बिल्कुल नहीं होती, हम राइटर्स की अपनी एक अलग दुनिया होती है, जिन में ये सब का कोई मोल नहीं, मैं नहीं जानता, मुझे में क्या कमिया है, या क्या खुबिया, लेकिन, कुछ तो बात होगी न, जो आपकी बेटी ने, मुझे पसंद किया, हम, बातें, बातें बहुत अच्छी करता है तू, और ऐसी बाते करके, तूने फसाया हमारी बच्ची को, सच बोलू, अगर तू न होता न, तो आशीश हमारा दामाद बनता, और राज करती मेरी बेटी, पर क्या करें जब, नसीब ही खराव तो आदमी क्या कर सकता है, आओ, आओ, बेटा जी, पार्टी एंजोई की आपने, ग्रेंड, ग्रेंड पार्टी बेटा, ग्रेंड, भाई, तुने प्रूफ कर दिया कि तुम मलोतरा साब का बेटा है, आए लोग, महमान सब देखते रह गए, आँखे फटी रह गई, क्या शान थी, वाँ, वाँ, वाटे क्लास, बस जी, आप अपना ड्रिंग एंजोई करो मैं ज़रा सेट को कुछ दिखा कर लाता हूं, हाँ, जा भाई, कम रो, एल शोजी सम्थिंग, दिखा इसको, आना भाई, हम आते हैं, यह हमारे शिमला वकेशन की फोटो है, मेरे मॉम डाट, कपूर अंकल अंटी, मैं, अमरिता, कोमल और शन्नो, बच्पन में भी क्यूट थी, नहीं, हाँ, और वो, वो विंटेज कार एक्जिबिशन की फोटो है, शन्नो को कारों का और घूमने का, इन दोनों चीजों का बहुत चौक है, एक वक्त था जब वो मुझसे कहा करती थी, कि हम दोनों मिलकर पूरी दुनिया घूमेंगे, वर्ल टूर पे जाएंगे, मॉम डेट का उस वक्त ध्यानत हुआ था, और मैं बिजनस में नएने पाउं जमाने की कोशिश कर रहा था, पर आज मेरे पास सब कुछ है, पैसा है, गाडियां है, वो सब कुछ है जिससे मैं शन्नो का हर ख्वाप पूरा कर सकता हूँ, लेकिन उसके ख्वाप पूरे करने का हक, मेरा नहीं है, वो हक तुम्हारा है सिट, सिर्फ तुम्हारा, वन जिक, I'll just take this call, जी शर्मा जी, बोलिये, that's great, thank you, कोई बात नहीं, मैं पेमेट पहुचा दूँगा, thank you, सिट, सेव्यों ने मुझे यहां पे खुट फोन करके बुलाया है, और यह सब तु क्या कर रहा है, तु इतना कबसे पीने लगा है, चला भी बस कर चाले, अबे क्या बस कर रहे, क्या बस कर रहे, क्या एंगेजमेंट हुई, तेर को पता है, पूरा बंगला सजाथा, बंगला नहीं, महल है वो महल, तेर को पता है, क्या कहते है, वो, खेकडा, क्रैब, एक एक खेकडा, एक हजार रुपे का, क्या बात कर रहा है, इतना अमीर है, अरे, जितनी तु ने और मैंने गाड़ियां, उसके कंपाउंड में है, कंपाउंड में, पता है तेर को, शन्नो उसे हमेशा कहती थी, कि वो दुनिया घुमेंगी उसके साथ, यार, उसे कारों का भी शौक है, ये भी कहा उसने आशिश को, मुझे तो कभी नहीं कहा यार, मेरे पास है भी क्या, एक वो टू वीलर, और एक वो पटेल की सड़ेली नौकरी, अरे आशिश उसको बहुत खुश रखे गा रहे, मैं उसे कुछ नहीं दे सकता, कुछ नहीं, लेकिन अभी तु साथे अंकल को क्या बोलेगा, अरे बोलूगा अरे, बोलूगा उनको बाबा को, अरे पर क्या, बाबा, मुझे शादी नहीं करनी, मैं जानता ही था, मैं जानता ही था कि ऐसा ही होगा, अरे कहां हम ठैरे एज्चुकेटेड लोग और कहां वो धाबे वाला कपूर लेकिन बाबा शन्नो मुझसे बहुत प्यार करती है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ मैं वकेल हूँ बेटा वो लड़की तेरा पीछा ऐसे नहीं छोड़ेगी उसका दिल तोड़ना होगा दिल तोड़ना होगा? मैं कुछ समझा नहीं बाबा तू चिंता मत कर मैं जैसा कहता हूँ ऐसा तू करना लेकिन देख ये हमारी आपस की बात है ये तेरी मा को पता नहीं चलना चाहिए लेकिन मुझे करना क्या होगा बाबा? तुम्हे तुम्हे ये फाइल जाकर मेरी एक क्लाइन्ट को देनी है उस क्लाइन्ट का नाम और पता तुम्हे बाहर रिसेप्शनिस से मिल जाएगा वहाँ जाओ ये फाइल दे दो लेकिन उससे पचास अजार रुपे लेने हैं तो वो मिले नहीं तब तक वहाँ ठीके रहना वहाँ से हिलना मत इतना कर पाओगे बागी का मुझे पे छोड़गो बस इतना ही? इतना ही ठीक है बाबा सविता, साथे मैं मेरे बेटे सिड को तुभारे पास भेज रहा हूँ ड्रामा शुरू कर दो ड्रामा जी सर सविता जी है घर पे? जी है, अंदर आईए बैठे मैं आपके लिए पानी लेके आता हूँ जी बैठे में आपके लिए फाइल लाया हूँ और थोड़ा जल्दी से पैसे लिए प्लीज इतनी बीके अचल दी हैसे तार्ट? होशो हवास खोजाने दे होता है जो भी अब हो जाने दे होशो हवास खो जाने दे होता है जो भी अब हो जाने दे सासों की इस गर्मी से उदकों पे घले दे एक दोजे की बाहों में जिसमों को खुले दे मुंदों के इस मासम में जिसमों को धुले दे मुंदों को धीरे धीरे होटों पे खुले दे एक दोजे की बाहों में जिसमों को खुले दे मुंदों के इस मासम में जिसमों को धुले दे मुंदों को दीरे दीरे मूटों पे खुले दे मेरी आखों में है नशे की एक चिंगारी जितनी आग है इसमी तुझको पिला दूं सोरी मेरी आखों में है नशे की एक चिंगारी जितनी आग है इसमी तुझको पिला दूं सोरी मेरे साथ चले की तू करने अब तैयारी दूरी बरताश होगी नहीं जो मैं कहूं अब हुगा वही मेरे इश्यारों पे तू खुदको अब चले दे एक दूजे के बाहों में जिसमों को घुले दे बूंदों के इसमा सम्मे जिसमों को धुले दे बूंदों को दिरे दिरे होटों पे खुले दे वो अफिस के डॉल इंटिरियर्स वो साड़ साइम्ब्योंस I think I need a change और उसके लिए उसके लिए मुझे है क्रेटिव परसं की जरूरत है I'll be glad if you can help me Why not? आपको किस तरीके के डिजाइंस पसंद है? Modern, classic ऐसे कोई पर्टिकुलर टेस्ट नहीं है जो आप सजेस्ट करेंगी So I can go for it I think you should go for a mixture of both Thoda-sa modern, thoda-sa classic आपी काम कीचे मुझे अपने office के लिए उसमेल कर दीचे So meanwhile I'll create few nice designs and I'll show it to you Agar उसमें कुछ अच्छा लगता तो you choose it Superb! I think this will work So uh हम next Monday Further discussion के लिए Next Monday sounds good for me That's great Come here How am I feeling? How beautiful are you? How beautiful are you? Hey, how old are you? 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 Shannu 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 कीदर है? क्या हूआ पापा सब ठीक है? क्या हूँ आपाइसाब जिस सादमी से तू सच्चा प्यार करती है न उसकी सच्चा यह है इनको भी दिखाओ अभी तो और भी फोटोग्राफ थी लेकिन वो इतनी वाहियात और वालगर थी कि मुझे दिखाने में शर्म आती इसलिए लाए नहीं मैं पापा हो सकता नहीं यह फेक हो बेटा मुझे मालूम था तुम मेरी बातों पे विश्वास नहीं करोगी इसलिए मैंने एक प्रोफेशनल डेटेक्टिव हायर करके यह फोटोग्राफ किछवाई है सिट को पता है इसके बारे में नहीं वो तो अभी भुला भाला बेचारा होटल में लगा होगा चाहता तो मैं अकेला ही उसका बैंड बजा देता लेकिन वो इतना चेशोरा किसम का आदमी है कि कोई भी कहानी बना कर तुम्हें सुना देता इसलिए मैं डारे पास आया हूँ देखे भाई सब से मैं मैं जानते हूँ आप प्लीज मत बुली बीच में हम बाप बेटी इसकी इसको सॉल्व कर लेंगे चलो बेटा नहीं पापा ऐल गो अलों लेट मी हेंडल दिस बेटा पापा बोला ना लेट मी हेंडल दिस भाई साब चलिए क्या है यह सब्सक्राइब क्या है यह क्या है यह आई डूंट बिलीब दिस मेरा से इतना नीचे नहीं गिर सकता पर पर इन दस्वीरों का क्या करूं मैं तुम पिछले किने साथ से उस लड़की के साथ हो जवाब दो सेड़ मैं कुछ पूछी हूँ जवाब दो मुझसे बहुत बड़ी गल्ती होगई शन्नो मुझे माफ कर दो तुमें सा कैसे कर सकते हो अई लवड यू यह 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 निखा तुम्हे मुझे इस अई हेट यू जब तोड़ना ही था सबने दिल क्यों बनाया रबने कोई ना मिला जिसका दिल तूटा ही ना हो जग में तुझसे दूर रास्ता हो गया तो सफर ही सजा हो गया लंहों से क्या शिकायत करें हम वक्त ही खफा हो गया किस को बताएं अब किसे समझाएं दर्द दिलों के अब किसको दिखाएं तम जेना कोई मजबूरियां मिलने लगी है जो दूरियां दिलने तो ये चाहा नहीं फिर किसने है दी मन्जूरियां शन्यों कपूर अंकल हम दोनों की शादी करना चाहते हैं बट आँनो अब करना चाहते हैं अशीश तुम अच्छे लड़के हो इस इस जैस्ट कि मैं उसे तनी जल्दी नहीं भूला सकती आई नीट सम टाइम पर क्या तो मुसे माफ नहीं कर सकती नहीं तुम्हारी प्लेट कहा है खाना नहीं खाने वली हो तुम नहीं चलो आज हम दोनों साथ साथ एक प्लेट में खाना खाते हैं चलो मुझे नहीं खाना है आप आप खाईए अरे असे का करते इसका खाना मुझे भूक नहीं आप खाईए आएक लगा बोला मेरा तिल अब भी नहीं मांद रहा है कुछ तो गड़बड है क्या गड़बड है क्या बात कर रही है तु मैं अपने बच्चे को अच्छे से जानती हूँ इतनी नीच हरकत नहीं कर सकता वो फिर वोई बात अर क्यों बाल की खाल उधेड रही है जा मेरे लिए पाने लिया मालती बक्तर गोना है दारावर कितनी बेल बजा रहा है अब खड़ा गया है उदर भूत के बाफिक बाबा क्या कर रहे हैं बाबा मंगेश दादा और जनिफर बावी की रोड एक्सिरेंट में माथ होगी अप्राओने चाहिए अप्राओने अप्राओने बावी की रहे हैं अप्राओने झाल प्राओने आप इननिफ में जो वाप्राओने घ्रेंट में हुआ हुआ है बाबा हम दोनों आपका आशिरवाद लेने आये हैं कौन बाबा किसका बाबा यहां कोई बाबा नहीं रहता आपको घलत अडिस दिया गया है मेरा बेटा मर चुका है कि अरे भाई जेनिफर का चर्च में फ्यूनेरल आपको पता है कि नहीं हाँ आज शाम पांच बजे सेंटेट्यू चर्च में नड़करणी मैं जेनिफर के फ्यूनेरल में जाना चाहता हूँ तू आएगा मेरे साथ साथे, आर यू श्यूर? शायद यही एक आखरी मौका है मेरे बेटे और मेरे भहू से माफी मागने का साथे, प्रॉपकरणने का बजे साथे कर दो कि दो कि आएगा इस इसाथे प्रॉपकरणने का प्रॉपकरण में वाम चर्पकरणने में साथे, आर यूसमा यू श्यूसमा लूली उट्यूर्गूर्टु्रचॹ गली बिलाव ने, लूसिंविंह। ज़्योर्ट incorporления थे सुष्ट। सिंविं puddingे ऑीमिनि,Wow! मैं आपके ने, कि असलों, बिला। पाई इसने में आप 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 चलो साथे सब लोग निकल गए अब हमें भी चलना चाहिए चलो मैं आप बगश्का फदर आप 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 झाल झाल सित, यह कहां जा रहा है तो, थोड़े दिनों के लिए केला रहना चाहता हूं आई, और वो सवीता वाला के साथ अब जूर था, सित, तो कहाई और मैं आज भी शन्नों से प्यार करता हूं, सित, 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 कहा जा रहा है तू, सित, सित, कहा जा रहा है तू, सित, सित, रुको, क्या हो क्या रहा है इस गर में, आव, आव रोको उसे, आव देख क्या रहा है वो, आव गर छोड़के जा रहा है वो, कौन था वो तेरोरिस था किसी का खून किया था उसने किसी के घर जाके चोरी खी थी उसने क्या किया क्या था मेरे बच्चे ने जो आप उससे इतनी नफरत करते थे वाँ आज तो आप बड़े खुश होंगे ने मिस्टर साथे क्योंकि इस दुनिया में आपका सबसे बड़ा दुश्मन आप नहीं रहा और आपका दूसरा बेटा भी आपको छोड़कर चला गया है वाँ कोंग्रास मिस्टर साथे ये केस भी आप जीत कहीं सेद और शन्नो एक दूसरे से अलग हुए हैं कोंग्रास मिस्टर साथे हुए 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 मैं कहीं लेट तो नहीं होई बहुत जयादा हो जाड़ा ओं मैं एक युविया क्या लोगी ।कुछ नियी तुम कुछ कहना जाते थे नाध हाँ वो स्वाती मैं सोच रहा था कि मैं कपूर अंकल से कह दूँ कि मैं शन्नो के साथ शादी नहीं कर सकता पर क्यों तुम दोने इक दूसरे को बच्पन से जानते हो पसंद भी करते हो यॉर राइट कोमल, अमरिता, शन्नो और मैं बच्पन के दोस्त हैं और एक दूसरे के साथ हर बात शेयर करते हैं इसलिए मैं जानता हूँ कि शन्नो आज भी सिट से प्यार करती है और मैं भी किसी और को चाहने लगा हूँ हूँ, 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 है कोई, एक स्वीट, सिंपल, क्रेटिव गल तो प्रॉब्लम क्या है? यही जानने के लिए तो तुम्हें बुला है मतलब? स्वाती वो, अगर मैं तुम से कहूँ कि मैं तुम्हें चाहने लगा हूँ और अपनी सारी जिन्दिगी तुम्हारे साथ गुजारना चाहता हूँ तुम्हें कोई प्रॉब्म तो नहीं होगी हाँ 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 अमरिता अशिश क्ये तो मेरे खर हें आसकते हो अ हाँ पर क्या हुआ वो सह में तुम्हें बाव हमें बतांजी प्लीस अभी जल्दी आढ़ाऊ वाइन, आम कमिंग, क्या हुआ, अमरिता का फोन था, उसने अपने घर पर बुलाया जल्दी, लेच गो, ओके, खालूं, खाओ, खाओ, आपी के लिए तो काटा है, इस वख कौन होगा, साब आशी सर आए हुए है, तो क्या भेजो यार अंदर उनको, जी सर, आशीष पुत्तर, अंदर आजा पुत्तर, वाँ क्यो गड़े, बड़ा चुप-चुप लगरे, क्या हो गया, क्या हो बिट्टा, सब ठीक है ना, हाई रभा, ये क्या हाल बना लिये तुने बुतर, हाँ, मैं आर बार आपको कह दे थी, कि अम्रिता को वापस ले आओ, आप आर बार यही कह दे थे, कि शादी में तो चोटी-मोटी बात ही चलती रहती है, सब ठीक हो जाएगा, देखो ना, उजराबी ने मेरी बच्ची का ग्या हाल कर दिया, आप बाव तोड़की उसको वापस भीज दिया, मेरी बच्ची, अब क्या करोगे आप, जुप जब खड़े रहोगे ना, ठीक है, लेकिन मैं जूप नहीं रहूंगी, नहीं रहूंगी मैं जूप, मैं, उसने हमारा प्यार देखा है ना, लेकिन आज मैं उसको पंजाबियों की नफरत दिखाऊंगी, नहीं रहूंगी मैं जूप, चल मुरी बच्ची, तु चल अंदर, मैं दोगती को तुझे कौ एक बार गल्ती कर चुका हो पुतर दुबारा नहीं करना चाहता तुम और शंडो तु बच्पन के साथ ही रहो खुश रहोगे बेटा शादी करके अंगल मैं आपके जजबातों की कद्र करता हूं पर सच यह है के शन्नो आज भी सिट को प्यार करती है और मुझे भी लगता है के हमें सिट को एक और मौका देना चाहिए आखिर उनकी जिन्दगी का सवाल है साथे साप आप ची वो मुझे इनको मैंने बुलाए अमृता का केस यह लड़ेंगे बाबा इससे देख रहे हैं आप मेरी बड़ी बहन इसके पती ने इसका जीना हराम कर दिया हर दिन कोई नहीं डिमांड कुछ पैसो के लिए क्या हाल बना दिया इसका और पापा आप अप हमेशा कहते हो न कि लड़का पंजाबी होना चाहिए खांदानी होना चाहिए इतनी छोड़ी से बात आपको क्यों नहीं समझ में आती कि किसी का मराठी या पंजाबी होना खुशियों की गैरेंटी नहीं देता बस पुत्तर बस मुझे अपनी गलती का एसास हो गया है मैंने चाहता कि जिस तरह मेरी गलती की वज़े से मेरी अमरिता की जिंदगी बरबाद हुई उस तरह तेरी जिंदगी भी बरबाद हो सेट बहुत अच्छा बच्चा है बेटे तो उससे ब्या करना चाहती है हमें कोई इतराज नहीं है और वो जो सविता और सेट की फोटो का ड्रामा था वो सब एक जूट था मैंने और साथे सापने मिलके प्लाइनी की थी तुम्हें अलग करने की तू उससे शादी कर ले बेटा बाबा क्या ये बात सच है आप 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 दूनों हमार साथ ऐसा कैसे कर सकते हूँ सुकलमा सब गलती हो गया मेरा मैं मेरे एक बेटे को खोई चुका हूँ दूसरे को नहीं खोना चाहता हूँ सिठ घर चुड़ के चला गया है पता नहीं कहा है किस हाल में मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ गटा तू तू जाके उसे ढूड़ ला फिर तुम दोनों जो कहोगे वो हम करने के लिए दे यार अब तो एक की रास्ता है बाबा लेकिन वो भी तो इमाले गए हैं ना कोई ने हम ना बाबा जी की फोटो के आगे हाथ जोडते जरूर कुछ ना कुछ होगा आओ आओ जी सलाँ अब आप काई साहरा है बाबा कोई रास्ता दिखाओ ना कहां डूंडें सिट को कहां जाएं टीवी पर फोटो दे ये टीवी से कुछ होने वाला नहीं है जाओ रेडियो सुनो जमतकार बाबा फोटो से बोल पड़े अरे बेखुफो मैं तुम्हारे पीछे खड़ा हूँ अब बाबा इधर आज ही आया हिमाले से आते ही पता चला मेरी बेटी परेशान है चलकर आगया मैं जेव बाबा जेव बाबा अरे ग्यान गुरू को फोन करो मैं अपने सिदात को अच्छी तहां से जानता हूँ वो ग्यान गुरू के रेडियो पर प्रोग्राम सुन रहा होगा रेडियो मैं फोन लगा हो फोन जल्दी चलिए दोस्तों इस शो की हमारी अगली कॉल लग चुकी है देखते हैं वो कॉलर कौन है लग गया मेरा फोन हलो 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 ग्यान चला गया है और वो आपके शो का बहुत बड़ा फैन है और आम शॉर जहां भी होगा इस वक्त आपका शो तो जरूर सुन रहा होगा बस उस तक एक बात पहुंचानी है आपके शो के जरीए बोलो अशीश क्या कहना चाते हो तुम सिधार्ट से सिध मैं जानता हूँ तुम मुझे सुन पा रहे हो तुम्हें बहुत बड़ी गलत फैमी हुई है मैं और शन्नो सिर्फ अच्छे दोस्त है हमारे बीच में और कुछ भी नहीं है इनफेक्ट मैं तो मैं तो स्वाती से प्यार करता हूँ भाई तुम जहां भी हो जैसे भी हो बस घर चले आओ तुम्हारी मा बहुत देदे मुझे दे फोन हलो सिथ आई बोल तेरे बाड़ा कहां चला गया तु तुझे हमारा जरा भी खैल नहीं आया आई एक मिनिट देख सिथ मुझे पता तुम्हारी आवास सुन रहा है हां बहुत नाटक हो गया तेरा अब जल्द केस है ना मुझे पता है वो सा फेक है okay so जहां भी है come back home right now तुझे क्या लगता है कि मैं तुझे दूर नी पाऊंगी just wait I'm coming for you okay in on मुझे पता है siddh का है कहा हो बता अरे बताना भाव क्या खा रहा है कहा हो सैवियो के अड़े पे अग्ता शल्दी जल्दी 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 जाओ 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 खुश रहो चले एक मिनिट हालो, बाबा? हासवाधी, कहा है तू? बाबा, मैं आशिश के साथ हूँ. साथे और कपूर अंकल भी हमारे साथ है. सिखका पता चल गया. कहा है वो? सैव्यो बार चुहू. ठीक है, मैं वही पहुंचता हूँ. किदर? सिधा, सिधा आगे. किदर? आगे इदर यह आगे उदर हाँ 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 यह से चलो यहाँ अरे शन्नो तुम युन वाट सेट प्रॉब्लम से भागने से प्रॉब्लम सौर्म नहीं होती अगर आप किसी को चाते हो तो उसको पाने के लिए लड़ो और इतनी असानी सो से जाने मत दो और क्या कह रहे थे तुम ही तुसे कि तुम मुझे दुनिया नहीं घुमा सकते हो मुझे बड़ी गाड़ियां नहीं दे सकते हो किसी और के साथ मरसेडीज में बैटनी सच्छे मैं तुम्हारे साथ आटो में घुमू इतनी छोड़ी जिबा तुमको समझ में नहीं आती मैं तुम्हें वो जिन्दगी नहीं दे सकता शन्नो जो आशीश दे सकता है अगर तुम्हारे साथ जिन्दगी बिताने के सोचता भी हूँ तो आई बाबा दूर हो जाते हैं क्या करूँ? कहा जाऊँ? किस-किस से लड़ू मैं? बेठा, तुझे कहीं जाने की जुरुत नहीं बाबा, आई? हाँ मेरे बेटे तु हमारे साथ ही रहेगा और शन्नो भी लेकिन हाँ घर का बॉस मैं ही रहूँगा याद रहे शन्नो शन्नो, तु घाबुनो को सभाड़ा हम दोनों माँ बेटी मिलकर इनकी खूब कलास लेंगे हाँ हाँ रभा इतनी जल्दी मेरी बेटी पराई हो गई फार्टिंग इस बेरी पेंफुल अँ अँ फार्टिंग नहीं आँटी? अरे यार अंग्रेजी में कोई हाथ नहीं पकड़ ज़ता उसके लिए लड़की ढूंड ली है साड़े साब प्लीज if you don't mind नाडकरणी या या नमस्कार नमस्कार नाडकरणी साब मैं तो मानता हूँ कि बच्चों की खोशी में ही माबाब की खोशी है इसलिए आपकी इसाज़त हो तो मैं स्वाती का हाथ आशिश के हाथ में देना चाहता हूँ साड़े सब साड़े सब आपने हमेशा मेरी स्वाती को आपने बच्ची की तरह समझा है हाँ थैंक्यू वेरी मच काश मेरे भी माबाप होते तो शायद मेरे भी हाथ पीले हो जाते हाँ यूर ब्रिलियंट सर हाँ तेरा लाक साड़ी हिल दी नई आख पाटी विची कतुयों लगें फिट सोणिये तेरा ठुम का तेरा ठुम का तेरा ठुम का सुपर हिट सोणिये तेरा ठुम का सुपर हिट सोणिये तेरा ठुम का सुपर हिट सोणिये बल्ले बल्ले जवानी बला साल आ गया अदी मार की में नच दी जावाँ के फ्लोर ते पुचा ले आ गया अदी मार की में नच दी जावाँ के फ्लोर ते पुचा ले आ गया बल्ले बल्ले जवानी बला साल आ गया बल्ले बल्ले जवानी बला साल आ गया तू मनिया ना मनु ओ च TCम kommen you जाद लगए तुनः चण DJ plane के बटन उच्ची कर दिंदा वाल यंड़ तेरी अख्याँ दिलिकर भीकेs डोल दे सपीकर अखियाँ दिलिकर भीके डोल दे सपीकर अजुसाननू भी पिला दे लिटल भी्अग सो उन hemisphere तेरा ठूम का, तेरा ठूम का, सुपर हिट सोनिये